दोस्तों, ग्रामीण विकास मंत्रालय और पंचायती राज विभाग की तरफ से आपके यहाँ पे बहुत बड़ी बम्पर भर्ती निकलने जा रही है। बहुत सारे पद आपके रहेंगे। पदों के बारे में पूरी आपको अपडेट देने वाले हैं कि किस पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है और आपके यहाँ पे सैलरी पैकेज क्या रहेगा, पूरा डिटेल में एक एक चीज़ के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, वीडियो को पूरा ज़रूर देखेगा स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक बिना किसी देरी के। दोस्तों अब करते हैं यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वैकेंसी के बारे में अगर आपको पूरी डिटेल जाननी है तो ग्रामीण विकास मंत्रालय की official website W W dot rural dot N I C dot in पर आपको विजिट करना पड़ेगा, वहीं पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों वैकेंसी के लिए एज लिमिट का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, कितनी पोस्ट है आपकी रहने वाली है, कौन से स्टेट में आपकी जॉब लगेगी, पूरा डिटेल में हम जानने वाले इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखेगा। अब बिना किसी देरी के आपको नोटिफिकेशन के जरिए पूरी अपडेट बता देते हैं। तो दोस्तों ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग की तरफ से आपका जो यहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है, ग्यारह हज़ार पदों पे आपके यहाँ पे वैकेंसी निकली है, जिसमें ऑफिस असिस्टेंट, विस्तार अधिकारी, ग्राम सेवक, हेल्थ सुपरवाइजर और आरोग्य सेवक सीनियर असिस्टेंट की आपके पोस्टें रहेगी। दोस्तों पोस्टों के यहाँ पे नाम और टोटल कितनी पोस्ट रहेगी वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले नंबर पे आती है ऑफिस असिस्टेंट की, बारह सौ बीस आपके पोस्टें रहेगी। विस्तार अधिकारी की आपकी रहेगी सोलह सौ अड़तालीस। तीसरे नंबर पे है ग्राम सेवक, ग्राम सेवक की आपके यहाँ पे सत्ताईस सौ पैंसठ। चौथे नंबर पे हेल्थ सुपरवाइजर अट्ठारह सौ पिचहत्तर। पांचवें नंबर पे आपकी आएगी यहाँ पे आरोग्य सेवा की अठारह सौ पैंतालीस और यहाँ पे छठे नंबर पे लास्ट है सीनियर असिस्टेंट की अठारह सौ तीन पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। इसके बाद में हम बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। ग्राम सेवक और आरोग्य सेवक के लिए दसवीं पास मांगा गया है किसी भी बोर्ड से। ऑफिस असिस्टेंट और हेल्थ सुपरवाइजर के लिए यहाँ पे बारहवीं पास होना चाहिए एनी बोर्ड से। और लास्ट यहाँ पे सीनियर असिस्टेंट और विस्तार अधिकारी के लिए ग्रेजुएशन मांगी गई है एक रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे एज लिमिट क्राइटेरिया की। तो आपको बता दूं कि अठारह से तीस साल का जनरल यूआर कैंडिडेट के लिए, अठारह से बत्तीस साल का बीसी और एमबीसी कैंडिडेट के लिए और अठारह से पैंतीस साल का एससी एसटी के कैंडिडेट के लिए आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया रहेगा। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे पे स्केल की। तो आपको बता दूं कि यहाँ पे लेवल वन का पे स्केल रहेगा पंद्रह हज़ार सात सौ से लेकर के पचास हज़ार तक आपका रहेगा। एज पर गवर्नमेंट रूल आपको यहाँ पे पोस्ट वाइज वेरी करेगा पे स्केल। एप्लीकेशन फ़ीस की दोस्तों अगर बात करें तो पाँच सौ रुपये जनरल ओबीसी एमबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए, दो सौ रुपये आपके यहाँ पे एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए रहेगी। अप्लाई कैसे करना पड़ेगा आपको बता दूं, official website मैंने मेंशन कर दी है, नोटिफिकेशन का लिंक आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। छब्बीस मार्च तक जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में कुछ पोस्टों के लिए इंटरव्यू, कुछ पोस्टों के लिए आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। लास्ट में दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की स्टार्टिंग डेट आपके ऑनलाइन आवेदन करने की चौबीस फरवरी रहेगी और आपकी जो अंतिम तिथि रहेगी ऑनलाइन आवेदन करने की छब्बीस मार्च।
24 फरवरी से 26 मार्च के बीच में सभी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे पदों पे आपकी वैकेंसी निकली दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मिलेंगे यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।